स्वागतम सु स्वागतम हमारा प्रियमित्र अपनी भूक हर जरूरत को जानकर अपनी जेब से हमारा मतलब अपनी जिंदगी के अर्थ को समझने वाले हमारे विश्णु की सगाई बंदना के साथ होने जा रही है विश्णु तेजा सेद प्रदीप के साथ सब का अभिनान देना बसते हैं यह तुम क्या कर रहे हो बेटा नहें वदू और वर की सगाई होने जा रही है उसकी तस्वीर खिचने की बजाए तुम उसके सामने खंबे की तरह खड़े हो गए हो विक्की हुई चीज का अडवर्टाइस्बेंट क्यों करना चाहिए गुरू जी वैसे भी हमारी खुपसूर्ति देकर कोई तो सामने यहीं हमारी आश्या है वाह बहुत ही अच्छी नजर है तुम्हारी गुरू जी सब आपका शिर्वाद है ज्यादा आगे नजर रखोग अर आप थोड़ा से लेफ्ट आईए ठीक है ना थोड़ा प्यार से मुस्कराईए ऐसे नहीं देदी टीवी सिनेमा नहीं देखती यह ठीक है एक और अच्छी है ना यह सब शादी के बाद कर लेना अबंदर आजाओ हां हां आ रहा हूं यह अजमान इनके नाम के मुताबिक अगले शुक्रवार की शाम को छे बचकर 31 मिनिट पर अदभूत मुहरत निकल रहा है अगर यह मुहरत निकल जाएगा तो जातक के मुताबिक 51 साल तक कोई भी मुहरत नहीं निकलेगा पंडित जी चाहे कुछ भी हो जाए शादी इसी मुहरत में होगी क्या-क्यात हर भाईसाब यह तो खुषी की बात है रशम शुरू कि जी बात है सम पूरी किजिए ना थेला बहुत भारी हो गया लगता चैनल यह विश्णू अच्छी से ओ गए बहुत अच्छे जोगांगी तुम्हारी शादी बिना मैं बहुत अच्छे से कैश करूंगा हाँ चाला चला बाइस बोला तो मैं कुछ और ही समझा यार पैसों पहीं चारा था हालो देख भाई मैंने कैंटीन वाले को 400 प्लेट्स का अडवांस दे दिया है और वो जो फ्लावर डेकुरेशन वाला है बहुत मच मच कर रहा था मैंने मना कर दिया ठीक है यार ठीक नहीं है अभी एक काम बैलेंस है भाई क्या बाटी और क्या आच्छा वो आ यार शादी के समझा जब से तेरी इंगेजमेंट हुए उसके बाद से मेरे पास बहुत सारी बुकिंग आई थी लेकिन मैंने एक बीने ली पार्टी दे दे मेरे भाई दे ला यार कल के देनी तो शादी है तो आज मैं पार्टी कैसे दे सकता हूं तेरी शादी होने में अभी 36 घंटे है और दिमाग मार गया अब वो सायद कामर गया यह किसी और टाइम की परवानल कि अहींगे रॉद्री से पैयार किया कर सकते पता नीं हों कहां है मजह लगता है यह दू लगता यह दू फ्रस्ट्रेशन में तू साइयक को फोन लगा उसी को लगारा ए तरव यह मैंने लैंड लाइन प्री यार अधिया तरव आई तरवा रहा है काउंटर पेठ़ कहानी सुना रहा है उसके बारे में तो पता ही है ना कि एक टी दो टीटी टीन सलाम आलेकम भाई को इंसान याज़द से मतलब नहीं है पैसे शे मतलब है पैसा कब देगा बै? मुझे दो महिने का टाइम चाहिए. ये मलेशिया दो टाइम पर आने के अलाव़ा टाइम नहीं देता. इस बार पूरे पैसे देदूगा. तब तक आप ये ब्याज की पैसे रखिए. ब्याज बराबर देते समय असल याद नहीं आता. अगर इस बार टाइम पर नहीं दिया, तो तुम्हारी शौक में ही समाधी बनातूँगा उसकी तो मैं उससे चीर करक दूँगा, पैसे खा के मर जाएगा वो, उसका ब्याज ही खतम नहीं हो रहा है अगर वो दुबारा मेरे सामने आया, तो कुचल-कुचल के मारूँगा उसे अरे भाई, हुआ क्या, तुने ओर दिया अरे छोटू, इधरा, यस सर, बोलिये सर ए, तुम्हें जो भी सही ओर दे दो क्यो, तुझे क्या हुआ, अरे बोला ना यार नहीं पिऊँगा अरे छोटू, कुछ ऐसा पिला, जिससे बोडी में हल चल आ जाए देश सकता हूँ सर, उसका रेट जयादा होगा मास्टर, ये अपनी जिंदगी की लास्ट बेचलर पार्टी ते रहे रेट जयादा भी चलेगा, लेकिन किक कम नहीं होनी चाहिए पीते ही दिमाग में हल चल जा ये तो पीने से पहले ही पागल हो गया मेरी बात सुनो, तुम कौन सा ब्रैंड लाओगे मैं नहीं जानता पर हम तुमें इतनी टिप देंगे की तुम माला माल हो जाओगे इसलिए जो सबसे बेस्ट है वो ही लेकर आना यहां मिलने वाले टिप से मैं उधार चुकाता हूं इन्हें पता नहीं है ओके सर अभी क्या हो रहा है एई कहा देख रहे हो यार बोल रहे कुमार भाई वह हमें पहले अमाउंट देने वाला था ना आप बोला नहीं है नानी उसे बोलो ना गोलू नानी ने बोला है नहीं दिया तो मार दिया जाएगा नाम के एसाब से रिंग टोन अच्छा रखा है नानी है ना मुझे ऐसा लग रहा है कि किरावणी ने इसके लिए एक सॉंग कंपोस्ट किया है चाहे किसी का भी कॉल आए बोलना आज भाई बीजी है आज मैं अपना पूरा टाइम अपनी तहरा के साथ बिताऊंगा मैं बाहर जाता हूं अब अब कब आएगा पापा डी एसपी आँ बोलिया पापा अरे विश्नु अर्णो की बुआ को वेडिंग कार्ड ने दिया तुमने दिया ना पापा वो मंदिर गए थे इसलिए पड़ोसी को बोल कर दे आया ठीक है बेटा अभी तुम कहा हो वाई अपने सायद और बाकी सब के साथ क्या बोल के साथ तू इंटरनेट के लिए आये थे पापा फॉरण के फ्रेंड्स को वेडिंग कार्ड मेल करने है ना ठीक है ठीक है जल्दी काम निप्टा कर आओ ठीक है पापा सर आपके पापा डीएसपी हैं नहीं चैंटी डीएसपी यानि दुवूरी श्रीनेवास प्रसाद है कॉलिज में रैगिंग से बचने के लिए तब से फीड कर रखा था अभी भी कंटीनी हो गया है सर सर हलो सर आपको ही बोल रहा हूं सर जवाब देना सोड़ा या थमसर डाल दे जो डालना है ताइम हो रहा है यार शुरू करें क्या शुरू करें क्या शुरू करतें शुरू करतें चीर्स शुरू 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 अजयूू अजयू अजयू है वो अग्यू आप तैन्स को श्राइब सिर्ण आट एए, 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 होट में, होट एए, होट एए, होला हा एए, एए, होट एए एए, हो… रए हम भाल बंदना हाई स्वीठार्ट, गुद मॉनिंग गुद मॉनिंग, क्या कर रहे हो मैंना, कैसे नीचे उतरूँ, वो सोच रहा था क्या? वो बहुत बहुत सुस्ती चाह रही थी, इसलिए सोच रहा था, बैट से नीचे कैसे उतरूँ पता नहीं, विष्णू, तुम्हारे साथ शादी हो रही तो अच्छा लग रहा है लेकिन ये प्रोसेस ना काफी मुश्किल है सुपा सुपा उठा दिया यार वंदना, रोज इस तरह लेट उठना नहीं चलेगा जल्दी उठकर आजाओ यही मेरा हाल है लेट हो जाओंगी तो अंदर भी आ जाएगी आँ हसना बंद करो बंदना, आ रही हो या नहीं? हाँ मा आ रही हो, ओके भाई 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 यूएस क्लाइंट्स लाइन पर है कहकर ऑफिस से फोन आया था बात करके तुरंट मैंने घर आने का ही सोचा था लेकिन आप तक नहीं छोड़ा है यह सब क्या है बेटा अपनी शादी के लिए भी टाइम नहीं है तुमारे पास अगाड, कैसे हो गारे बाबा तोर खोल नहीं रहा और यहां से उतर नहीं सकता भाईया, अलो, डैट जीप, भाईया आपको यह यह तो वही रात वाला है भाईया, प्लीज सेव मी भाईया, हेल्प कीजिये ना नीचे उतरना है इसे हेल्प चाहिए, इसकी तो हम अच्छी तरह से हेल्प करेंगे एक बार नीचे तू आए, फिर देखना कैसी हेल्प करता हूं यह तो गया काम से आने तो भी आने दो, आने दो, पस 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 मेरी बात ध्यान से सुनो, उससे शक्नी होना चाहिए आजो आजो अराम से आज थांक यू भईया अरे भईया क्या कर दो यह क्या चादू है वंदना दिन बदिन चमकती चाह रही हो हमें भी इसका राज बता दो खुश रहने वाले हमेशा खुबसूरा दी दिखते हैं चाची जी और जिससे प्यार किया उसी से शादी भी हो रही वो एक बहुत लंबी कहानी है यार गुड मॉनिंग मम्मी नाश्ति में क्या बनाया है यह क्या है दस बच चुके हैं और तुम अब सोकर उठ रही हो दूसरी और तुम्हारे पापा तुम्हारे लिए रिष्टे ढून रहे हैं थोड़ा जल्दी उठकर बॉकिंग पर या जॉगिंग पर जा सकती हो ना थोड मूब बन कर मैंने OLX ओपन किया है उसमें ट्रेड मिल देख रही हूँ क्या का हमारे खर में second hand चीज आएगी हाँ पापा क्यों बेटी अरे नया ही खरीद लो ना मैं ज्यादा से ज्यादा दो महिने अस्तमाल करूंगी इसके लिए इतना खर्च क्यों करूं वैसे भी एकले महिने मां का birthday आ रहा है इनके लिए कुछ अच्छा सा खरीद लीजे का ठीक है बेटी मेरा बैंक का टाइब हो रहा है मैं चाता हूं अब कर दो अब अब यह पर आपने जो ट्रेड मिल का पोस्ट डाला है उसी के लिए कॉल किया उसे लिए हुए कितना वक्त हो गया अच्छा पर यह क्या आपने दाम इतना कम रखा है एक्छुली हम लोग खरीदी हुई चीजों को बेचते नहीं है ऐसा सोचकर उसे मुफ में भी तो नहीं दे सकते ना आप्शन मिला तो जस पोस्ट कर दिया था ठीक है मैं शाम को आकर देखती हूँ हाँ चलेगा थांक यू आरे मा शाम को ट्रेड मिल देखने को याने वाला है पास रहे कर दिखा देना ठीक है बाए अभी मैं थोड़ी देर में आती हूँ हाँ थां रखना विष्णु जी है क्या आये ना ट्रेड मिल देखने आने वाली है मेरे बेटे ने कहा था आप ही लोग हैं जी हाँ बैठिये वो ट्रेड मिल मेरे बेटे ने मेरे लिए खरीदा था चेस्ट पेन होने पर काडियो लोजिस्ट के पास गया था टेली वाकिंग करने के लिए उ पेर में दर्द शुरू हो गया, पेर का दर्द दिखाने के लिए डॉक्टर के पास गया तो उसने कहा कि आपको तुरंट वाकिंग करना छोड़ देना चाहिए कौन से डॉक्टर की बात सचे पता ही नहीं चलता, अभी तक वो ऐसे ही पड़ा है इनके सामने भी शुरू हो गया, यह जोक मेरे पापा सौ लोगों को सुना चुके हैं और आप 101 भी हैं, मजाग कर रहा हूं बाबा यही है मेरा बेटा विश्णू कौफी लो न बेटा नहीं आँटी, कौफी के आदत नहीं है दरसल बच्पन से ही इसे दूट से अलर्जी है देखो, हमारे विश्णू के नाम से हमारे घर आने वाली तुम ही पहली लड़की हो इसलिए प्यार से कौफी बना कर लाई थी कोई बात नहीं आँटी, दे दिजे आँटी, कौफी तो बहुत अच्छी है कौफी इतनी टेस्टी होती है, मुझे अभी पता चला बहुत मिस्स कर चुकी हूँ एक बार ट्रेड मिल देख सकती हूँ गया शॉर आईये एक बार ट्राइ करेंगी अदू प्लाइब नो, जोड़ी तो प्लाइब एक भी नो, प्लाइब और ट्राइब लूँ कोई तू मेरी तरफ ऐसे दिखा करे हो सनु थिर मेरी नजर तुझसे नाहते मेरे हमदन ये मेरा दिल दुझ पे आया है को सोना मैं खुद को अग रोकूं कैसे मुझको सम्हालो ना हलो विष्णो जी जी बूलिया आपने ट्रेड मिल तो दे दिया लेकिन उसका बिल नहीं दिया माफ कीजिये देना भूल गया आप बुरा नहीं माने तो लाकिती देंगे क्या हाँ क्यों नहीं ओके जी थाइंक यू मेरा बंधन तुझ से कभी तूटे गाना सनम करू के ना मैं करू मुझको नहीं है पता पस यह अब मेरी मरती तेर लिय अब मै क्या करती तुझ पे ही जीती, तुझ पे ही मरती, तुझ बिन रह नहीं सकती ये चोटी चोटी सी वातों से ही क्यार बड़ेगा मैं खुद को अब रोखू कैसे तेरा भी क्या कहना हाई ये लिजे, गिराप बिल अंदर आईए नो नो प्रब्लब, मैं निकल ताँ अंदर आजाओ बेटा आईए तुम्हारी मम्मी जितनी अच्छी कॉफी तो मुझे बनानी नहीं आती लेकिन मैंने थोड़ी कोशिश की है तुम्हारी मम्मी को धनेवाद कहना बेटा उनकी वज़ा से इसने कॉफी पीना शुरू कर दिया है वैसे विश्णु जी आपको जब भी कॉल कर एक गाना सुनाई देता है आप तो जिस गाने को सुनकर इंजॉय ना कर सके उसके लिए मतली 30 रुपिस क्यों वेस्ट करते है अरे वो मेरे माता पिता का पसंदी दा काना है मुझे ज्यादा तारूनी का कॉल आता है वैसे भी माता पिता की खुशी से जादा पैसा बड़ा थोड़ी होता है अब मैं चलता हूँ बाई और बोलो तुम्हारी तना ट्रेड मिल मैं तो नहीं कर सकती हूँ हे हलो विष्णो जी कहा है मैं अभी कुककटपली फोरम मॉल के पास हूँ वैसे आपके ट्रेड मिल की वारेंटी है ऐसा ओले लिखा था ना हाँ और आट महीं ने किया ना तो फिर तो वो देना चाहिए ना अगर कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो बिल दिखाएंगे तो भी चलेगा तो क्या नहीं दे पाएंगे ऐसी कोई बात नहीं है एक काम से बाहर जा राथा मैं अर्चित है क्या बहुत इंपोर्टेंट है जी तो फिर काम होने के बाद कॉल कीजेगा बाई इंपोर्टेंट भी कह रहा है और लड़की के साथ जा भी रहा है क्या बात हो सकती है पता नहीं यार एई कहा जा रहे हूं वो मैं आने के बाद बताती हूं एगोर्टेंट जूएं क्या अवस्षड़ती है यूव इस वक्त होटेल में क्यों जा रहा है? वो रहा चलो क्यों रहे? इस ओवर की लास्ट बॉल मिस हो जाएगी ऐसा लग रहा है? दो खंटे के मैच में एक बॉल मिस हो जाएगी तुम ये सोचकर खबरा रहे हो और दो दिन से तुम घर नहीं गई ये सोचकर ये कितना खबरा रहे हैं? इसमें घबराने वाली क्या बात है? मैं घबरा रही हूँ या फिर तुम्हें मिस कर रही हूँ ये जानने की पॉजिशन में तुम हो ही नहीं शिवम ये कैसे हो सकता है यार? ए ये एंचिनेरिंग में गोल्ड मेडिलिस्ट है वो पाने के लिए कितनी मैनत लग जाती है? पता है तुम्हें? ऐसे में उसकी मैनत को किचिन मे ले जाका रखना है क्या? शादी के लिए अपने माबाप छोड़ाई और हमारे लिए अपनी नौकरी भी छोड़ देती है और परिवार के लिए पसंद भी छोड़नी पड़ती है ऐसा ही है सब कुछ छोड़ देना तो एक दिन अपनी जान भी छोड़नी पड़ जाएगी अपना घर छोड़ने के बाद कितनी भी तकलीफ या है यह हमेशा उतनी हिम्मत से तुमारे साथ रहती है जब तक हमें तकलीफ नहीं होती तब तक इन के लिए हम कुछ नहीं सुचते असल में ऐसा दिन देखना ही ना पड़े उसके लिए पहले से मैनत करती है यही तो है इन में और हम में असली फार्क हफते में दो दिन की छुट्टी होती है चनिवार को सिनेमा जा सकते हो और अविवार को मिलकर खुक कर सकते हो दोनों मिलकर आने वाले वीकेंड में जम कर मजा कर सकते हो ऐसी खुशी पैसो से नहीं मिलती किसी भी कपल के लिए इससे अच्छी लाइफ हो सकती है क्या सही बोल रहा है यार मैं कुछ ज्यादे सेलफिश हो गया था एक वक्त था जब में इसकी खुशी का कारण होता था और आज आंसू का कारण बन गया गल्ती हो गई यार आम सॉरी मुझे मत काओ उससे काओ आम सॉरी सीमा थांक यू विश्णू भाई यार भाई हलो हां कहां पर है आप यही हो ओ हाई आप यहां यहां वो दोनों कहीं जुदा न हो जाएं यह सोचकर घबरा गई थी मैं आप जैसा फ्रेंड मिलना तो सच मच उनकी कुछ नसीबी है थांक यू बाइदवेए मेरे घरवाले मेरे लिए लड़का डून रहा है ओ अल्द बेस्ट वैसे भी न रसीब चाहिए आप जैसे लोग मिलने के लिए आपको जो चाहिए वो आपको जरूर मिलेगा मेरा बंधन तुझसे कभी तूटेगा न सनू करू के ना मैं करू मुझको नहीं है पता बस यही अब मेरी मरसी तेरे लिए अब मैं क्या करती तुझ पे ही जीती तुझ पे ही मरती तुझ बिन रहे नहीं सकती ये चोटी-चोटी सी बातों से ही प्यार बढ़ेगा मैं खुद को अब रोकू कैसे तेरा भी क्या कहना आंटी अंकल से मिलने के बाद ऐसा लगता है वो बहू से ज़्यादा बेटी जैसा रखेंगे मुझे विश्नु को देखने के बाद लगा वो आप लोगों का भी अपने पेरिंस की तरह ही ख्याल रखेगा मा शादी के बाद अपनी लाइफ पार्णर को कितने अच्छे से समझेगा ये थोड़ी देर पहले ही विश्नु के अपने फ्रेंड्स से बात करकी पता चला इसलिए मुझे हर तरह से विश्नु ही सही लगता है मा हाँ बेटी विश्नु से मुलाकात के बाद और उसकी फैमिली से मिलने के बाद मुझे भी कुछ ऐसा ही महसूस हुआ पापा के आते ही मैं बात करती हूँ ओके, थैंक यू मा हलो हलो विश्नु जी बोलिये वंदना जी ट्रेड मिल स्टक हो गया है, बेल्ट बिल्कुल भी मूव नहीं कर रहा है इसका वारेंटी काड लेकर आएंगे क्या ओके, गारंटी के साथ आओंगा येस बापा, आज आप अपने बैंक, दस मिट लेट जाओगी क्या क्यों बेटी? रात को बताया था ना जी, वो ओलेक्स वाला लड़का आने वाला है अच्छा, तो दामाद जी आने वाले होने वाले दामाद जी के लिए दस मिट क्या बेटी दस दिन भी बेट कर सकता हूँ लगता आ गया है पापा आउटी, आई, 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 कैसी हो? मा, मा, देखो कहन आया है नमस्ते में, कैसे हैं आप सब? आई, बैठे के ना तुम इसे ही पसंद करती हो? हाँ, पापा अगर बोलती कि बैंक के प्यून से प्यार करती हो तो उससे शादी करवा देता मैं तुम्हारी लेकिन इस आवारा के साथ कभी नहीं करवाऊंगा मुझे नहीं पता था, ये आने वाला है नहीं तो इसके लिए दस मिनट क्या दस सेकेंड, दस सेकेंड भी वेट करना वेस्ट है किस मुँ से खड़े हैं ये लोग यहाँ पार, जाने के लिए बोलो चलो मा विश्णू, विश्णू, रुको विश्णू, क्या हुआ हुआ आखिर अमारे फैसले बदल सकते हैं लेकिन, सच कभी नहीं बदलता बंदना बाई, चलते हैं आंटी, चलो मा बेटा बंदना, जल्दी से नहा कर आओगी या नहीं टाइम हो रहा है, रेडी होना है, आजाओ अजाओ अजाओ यहाँ, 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 भगवान हमेशा मेहनद करने वालों का साथ देते हैं, यह सच है मैंने इतनी मेहनद से कबजा करके कंस्ट्रक्शन स्टार्ट किया, तो मेरे साथ भगवान भी तो होना चाहिए न, और तू कहता है कि यह सब इल्लीगल है अगर मुझे कोई लड़की पसंद आती है या कोई जमीन पसंद आती है, तो उसे मैं मर के भी नहीं छोड़ता ये वही आखे हैं न, जो मुझे महनद करते हुए, देख नहीं पाती अगर तू अपनी कंप्लेन वापस ले लेगा, तभी तेरी आखे बच सकती है मैं वापस ले लूँगा सर, मैं वापस ले लूँगा, नहीं नहीं सर, प्लीज सर ऐसा मत करो सर बोल, क्या चाहिए, फूंद या आखे, मैं सर, मैं केस वापस ले लूँगा, मैं सर, वापस ले लूँगा, गुट, तरने वाला हमेशा खुश रहता है, याद रखना, है, तेरा जो, पाई, इसे लेकर जा, अब इसे लेकर आ, साहब सोकर काफी धक गए होंगे, पूछ रहे, इससे क्या चाहिए, सर, कब चाहिए मिलेगी, बस चाहिए तो मांगी थी मैंने, मेरे ट्रीटमेंट ऐसा ही रहता है, रात को क्या होआ, याद है कुछ, अरे कुछ किया होगा, तब ही तो लाए होगे, आप ही बताओ, कितने लोग हो तुम लोग, मैं और मेरे एक बेहन भी है, वो भाग गई तो, हम उसे परिवार का हिस्सा नहीं मानते, मैं तरी फैमली की डिटेल नहीं पूछ रहा हूँ, तुमारे बैच में कितने लोग हैं वो बता, अच्छा वो, टेंथ क्लास में 26 थे, इंटर में 42 थे, मुझे मारना बंद करो, वरना नहीं बत लो, लगा, लगा, फोन लगा दोस्तों को, सर नंबर बताए न, तेरे फ्रेंड्स के नंबर मेरे पास कहा से होंगे, मुझे याद नहीं है, ना टक कर रहा है तू, मा कसम सर, मा का नंबर भी याद नहीं है, सर, येस, लिफ्ट, लिशे बहुत बड़ी गाड़ी आ रहे है, उसे ले लो, लेज, लिफ्ट प्लीज, अंटी लिफ्ट, अंटी, अंटी लिफ्ट प्लीज, ठैंक्स अंटी, जितना आपका दिल बड़ा है, उतनी ये, सीट बड़ी नहीं है, गाड़ी रोखने के लिए थैंक्स, आप जा सकती है, ने कब्बा कहीगा, ये क्या है बे, इतनी इमार खाने के बाद सच बाहर निकलना चाहिए, खून नहीं, सर, मेरा यकीन करिये सर, मुझे सच में कुछ भी याद नहीं है, हे, तारा को ले जाकर तुम ले क्या क्या बताएगा या फिर मरेगा, आज रात को अपनी शादी रखकर, मैं उसे ले कर जाकर क्या करूँगा, सर, हाँ, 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 आज शाम को शादी है तेरी, हाँ, सर, आज शाम के 6 बच के 31 को, जे के फंक्शन हॉल में मेरी शादी है सर, सच में सर, अरे राजो, शाम को इसकी शादी है, और फिर भी इतनी गंदी सोच रखता है, ऐसा कुछ नहीं है, तारा को ले जाकर तुम लोगों ले क्या क्या बताएगा या फिर मरेगा, भाई, फोन है, क्या कोड़ा, ये, कट दे, बोलो कुमार, उससे कहो कि ना गोलू नानी ने बोला है ये, बताता है कि मार खाएगा, इसने अपने नाम के एसाफ से रिंग टोन अच्छा रखा है, नानी है न, याद आया सर, टाइम हो रहा है यार, शुरू करें क्या, चीर्ज, क्या बात है, यहाँ तो सब बीजी है, है, यहाँ पर ओडर कॉन ले रहा है, इतना आ रहा है छोटो, क्या रहे, आमारे बुलाने पर भी नहीं आता है क्या वो, भाई के बुलाने पर क्यों नहीं आ रहे, उस गन को देख कितनी मस्ट लग रही है, सच में बहुत चमक रही है, यार, सच में बहुत चमक रही है, क्या मस्त बंदी है, सेक्सी पीस है भाई, बहुत सेक्सी है यार, बिना छुए ही मेरा तो मूड बढ गया, एक बंदू का दिवाना है और दूसरा लड़की का, हत तरी, वाश्रूम जाकर आती हूं कान जा रहा है पे हाँ चोड़ता हो यार अर्जेंट जाने दे प्लीज यार तो मारूंगा ज्यादा नाटैक मत कर बैट अभी ताइम भी पूरा हो रहा है चल्वा कौन बनेगा करोड़पती में जैसे मिताब बच्चे ने एक करोड़ रुपे दे दियो मुझे उत्री गुसी औरे प्लीज यार मेरे भाई में तरे हाँ जोडता हूं मुझे चाने दे यार उससे कभी पटने वाली फिगर फट चुकी है चाने दे यार अभे अभे ऐसा भी क्या हो तावला हो रहा है अब तेरी प्रॉब्लम क्या है एक बार उसकी गण हाथ में लेकर संगह में स्टाइल में सेल्फी लेनी है यार गंड बुले लोड़े वाई वो देखने में बहुत बयानक लग रहा है इतना रिस्क लेना ज़रूरी है क्या अ एक सेल्फी लेनी है मुझे सेल्फी अरे हमने कुलफी भी सुना बर्फी भी सुना है पर यह सेल्फी क्या होता है तुझे पता है क्या होता है तो आपके साथ थोड़ी रहता तेरी जटका कच्रा करवाता है वो क्या है सर फोन में एक बैक कैमरा होता है एक फ्रंट कैमरा हो सेल्फी लेली इसने ये लेडीज वाश्रूम है लेडीज को शरम ने आरी तो वाश्रूम से क्या लेना देना तुम क्या करते हो जॉब नहीं मिला तो कैब खरीद कर चला रहा हूं आजकल और क्या करते हो और तो कुछ भी नहीं करता और कुछ नहीं करते तो मुझे देखकर फ्लाइंग किस क्यों मारा था तुम बहुत ओपन हो ना इसलिए ऐसा किया था तुम कितने लोग आये हो वैसे तो चार लोग आये हैं लेकिन तुमसे मज़ा करने वाले आँ सौरी बात करने वाले सिर्फ तीन ही है वैसे भी कल तुमारे सोचकर आज खाना खाना छोड़ देते हैं क्या सबका अलग लग तरीका है ठीक है टाइम देखकर मैं इसारा करूंगी आस तो पॉसा आएगा अब कहाँ तो बाहर आने के लिए बोल रही है क्या करा राने को बोल रही है इस एवरिटिंग इस ओके मजा आगया और लोगी ने बस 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 अरे बस यह तुम्हारे नाम पड़ता रहा पल्लाव यो तरा यह चलो उड़े चलो चलो यार जल्दी चल ए वह बोलो का है चोड़ना उसे चलो चलो यह क्या है अचानक से प्रोग्रम है जल्दी कर अभी यह लड़की को ने तो आज की पाटी ने देताओ आज दोस को ने आरे डोस नावा अब कहा जा रहा है यह तो बता अरे कहा नेकर रोगा रहे हैं अज़िए आपको मेरी शादी है याँ आपको यहां पर चलिया कैमरा आउनकर चलिए चलिए ठीक से नी आ रहा हूं सभी लोग नी आ रहें यह मैडम कोन है मैडम जिगरी दोस्त है हमारी एलो मैडम एलो जिए सब्सक्राइब करें रिपीट हुए पर फोटोज एकदा मस्ता है फेस्बुक वाट्सअप इंस्टाग्राम ट्विटर किसी बढ़ भी डाल दो जो भी फोटो देखें आप मुझे याद करें आप आटा चाचा अपनी फोटो लेरा था यहां हमारी इस फोटो खीचने को बोला तो सेल्फी कीच के चला गया इस फोन का कवर तो बहुत अच्छा है सिर्फ कवर पोन अच्छा नहीं है क्या फोन भी बहुत अच्छा है तो फिर रख लो ना नहीं सेयद अरे परेशान मत करो चुप चुप रख लो लड़की मांगे तो फोन क्या यह मोटा अपनी किड्नी निकाल की भी दे सकता है कम से कम सिम तो ले लो उसमें कॉंटाक्स सब यहां फीड है इंसान ने फोन को बनाय फोन ने इंसान को नहीं देखना मुझे ओसकर जरूर मिलेगा मेरी मेमरी पावर के लिए यह थोड़ा ज्यादा ही हो रहा कुछ क्यूं करेगा तो अच्छा होगा इसलिए रात में चपाती खाता हूं मैं हलो ए मामू रूम सेट कर दिया यार वच्मेन को सेट करके तुम को कॉल करता हूं तुम लोग रेडि रहना ठीक है तेंक्यू यार थेंक्यू सो मुझ तेंक्यू क्या हूआ सब ठीक तो है ना प्रदीप का कॉल था उसने सब कुछ सेट कर दिया बस गाड़ी वापे रोग एक घंटा कहकर बार में ले आए अधा घंटा बोलकर बाहर ले आए अब टाइम तीन बच चुक है आज शाम को मेरी शादी है यार प्लीज यार मेरी शादी से तो मत खेलो तुम लोग अरे मामू प्लीज यार समझने की कोशिस कर यार बढ़ी मुश्किल से एक प्लेस सेट हुआ है बस आधे घंटी का काम है तुम्हें फूलों पर लखकर घर चोड़ देंगे इसे समझाओ ना यार एक बार में देख सकते हैं अभी तुम सब घर चलो मोझे नहीं पार मिल सकते हो क्या हम कभी और मिल सकते हैं क्यों अभी क्या हुआ ऐसी बात नहीं है अब 3.30 को ए अभबित खराब है मुझे उन्हें देखने का मन कर रहा है अच्छी है कहानी बहुत अच्छी है उससे बसने कि लिए तुमने उस वक्त हमारा इस्तिवाल किया अब हमारे पास ते किसी और के पास जाने के लिए अपनी मा का सितिमाल कर रहे है यहीं दीव को लिवर कैंसर है मुझे वहां से निकलने नहीं देता यही सोचा खुश नसीब है कि आप लोग मुझे मिल गए तुमने हमें इस्तमाल किया बहुत अच्छी कहानी बनाए एक काम करो इसी बात को अपने फोन पर टाइप करके इमिडेटली फेस्बुक पर पोस्ट कर दो और नीचे अपना फोन नंबर, अकाउंट नंबर लिखना बिल्कुल मत भूलना दया करने वाला तुमारा अकाउंट नंबर देख लेगा और मजा करने वाला तुमारा फोन नंबर देख लेगा ए तेजा तु यह क्या बखवास कर रहे बे नहीं तो क्या यार इसकी जूटी कहानी पे हम लोग एकिन करनेगे इसने हमें इतना बुद्धु समझा हुआ क्या? सब नाटक करनेगे फ्रेंड होने के नाता है तुम कुछ भी बोलोगे चुट्ट आप सुन लूगा क्या? दो घंटे पहले मिलने वाली लड़की के बारे में तुम क्या जानते हो जो इतना बुरा कह रहे हो? अपनी जरूरत के लिए वो थोड़ा सा क्लोजली क्या मूव हो गई? तुम लोग उसे गलत समझ रहे हो? अपनी जरूरत के लिए कभी जूट नहीं बोलाए क्या? तुम इभी बाक्यों की तरह बनना है क्या? एई, तुम्हारी नसर में वो अपनी माग को बचाने के लिए जो भी कर रही है अगर वो नाटक है तो कोई बात नहीं जो जी में आये का वो बोलेगा तो मैं खामोश नहीं रहूँगा ठेक है अब चलो उसे बस्टॉप तक छोड़के आते हैं चलो गाड़ी में बेटाओ मैं नहीं आउँगा एई, आखरी बार पूछ रहा हूँ, आना या नहीं? मैं भी आखरी बार बोल रहा हूँ, मैं नहीं आउँगा चलिए, आप बैठिए मेरे लिए मत लड़िये उनका कहना मैं मान लेती हूँ, नहीं तो मैं दूसरी बस से चली जाऊँगी इसकी ज़रूरत नहीं है, आपने हमपर भरोसा करके हमसे मदद मांगिया वैसे भी, उनकी पूछने पर मैंने पाटी नहीं दी क्या कल शादी रखकर आज कोई भी ऐसा करता है क्या फ्रेंड्स को वैल्यू देकर ही तो यह सब किया है वो जादा दूर नहीं जाएगा आप बैठ जाएए, ताइम हो रहा है चलियार यह मलेश यादो है, यही तो रोज परेशान करता है पैसों के लिए यह कौन है भाईया, रात को हमसे भी जादा बड़े बेओरे निकले तो यह रुक भे, तू चलियार सर, सॉरी सर, सड़नली आपको आते ही देखा नहीं क्या भे, सड़नली आएगा, तो ठोक देगा है क्या भे, अपने भाई जो है ना, सड़नली ही आते है सर, कहीं हो, रखके गाड़ी चुला रहे हो क्या नाम है तुमारा, और वो कौन है तारा है भाई तारा है तो उपर होना चाहिए, नीचे क्या कर रही है भाई, प्लीज भाई छोड़ दो ना, प्लीज काड़ी कॉंठी करेगा, तेरा बाफ भाई, जा जा और भाई, काड़ी करेगा राम के जैसे ही चमक रही हो है कितने में बात हो ही है भोलती क्यो ने गुंगी हो, क्या क्या, लुक्ते रही हो है तुम्हारी आखों में इतना पावर है तो बोड़ी में कितना करंट होगा चूने पर शौक तो नहीं लगा इज़त से पेशाओ क्या बात है बहुत उड़ रही हो उन बटलों को देख करना अरे मुझे देख अच्छा लग रहा हूं ना आचा वो बटली नहीं है पंच मार द मुझे हासी नहीं आई तुझे पूरी तरह से इंजाय करने के बाद ही दिल खोल क्या सुगा और पंच पे हासी नहीं आती भाई कुछ पंचे से ब्लड भी आता है यह ज़ो यार रहा दो यार आउ अहिं ऐ तॉक यह लिए अच्छिझेट्ट अरैश कर सबस्क्राण बड़न्स दोच कोष्य हूरा कि अपनी कायंडों के ब्लास वीकेंड, अपने ब्रदर के साथ वो घर आया था ताब है इस यह बड़ी आपाटी मैं आर्यव्यार इस वार वाहर गया तो तुने यहीं ने किया अगर रेक मेने शेहर के बाहर चला गया तो पुन कितनों के साथ अथिज्ञा करोगी तुम नंत रुस्त थू अन्य मर्ण लिस्ट अन्य मोर समय उन्हें है हाँ? इजड बश्च, वाइ डाव अफे प्रत रिर आविए? आव्यू राइट वाइक तो बेड़े रिसे जिए स्टाइक, पाई? ऐड़ विल्सार्टे में, हाँ! एक राव निएक अगर लूग। पुरषैंब आप असर्यूज्थ असे लोगी सपternे सब्सक्राइब नंन शब्सक्राइब प्लीज प्लीज फेस है अच्छछी से देखना प्लीज देंगा प्लीज नेया प्लीज थे ज़र आप इसी बस से जाओगी मैं रुखना आप इसी बस से जाओगी मैं एडिये परा यह वही वाली बसाना नहीं वो नहीं है हे विश्टू वो है लुक जो खोगे आदि वाली नहीं है बस रोके बस रोके ज्रुक है इसी बसे याशेश्ट मोट प्रिख रोकेश्टू करना इसे वख फॉक्ष्ट खट्मो जय वह अगे रिकल रही है इसी वख और को खट्मोना था अब क्या करें शिट कैसी गाड़ी है यार टाइम नहीं है जल्दी करो गाड़ी पीछे लो भाइया गाड़ी में डीजल पूरी तरह खत्म हो गया है काफी दूर से धक्के मार के लाए हैं आप भी थोड़ा रिवर्स में ले लिए लिजा प्लीज आज थे किसे रिवर्स गेर में डाला ही नहीं सर को शादी में जाना है चुप चुप गाड़ी पीछ लो तुम्हारे सर को शादी देखने जाना है और मुझे शादी करने जा रहा है थोड़ा सब करो ए चलमाना बाई तु भर न चल बया वो क्या है न कि यह पंप खराब हो ग हरहनी खराब हो जहां महारे आना है यह परहनी Stay the enda कि थोड़ान नीकिंठा रिशोपी रहे चलम के साक है इस घंधा रोख़ा हां विय। आंक्स विष्णू आप लोगो की मदद जिंदगी बन भोलंगी माहीरा रहा है तरह जिए तरह वन से कि यह लो इसे रखो थांक यू इस नूद हाँ झाल जाँ जाँ आइ आए आए बाए चलो यार ए चलो यह आट प्रेक नहीं लग रहा है यार क्या हो अरे क्या हुआ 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 है जो एक इप स्टाइट में इ了 को रुको गो शाज ही एक मैं अत्रीघ कड़ है आफ में घरको अधिक Christmas रूद रोड़ करोगे तो ऑफ कर ढूब काड़ी में भाट्का लगाओ गया तो मितना किउ सब्सक्राइब कर रहे हो दाड़ी किसी है महिंद्रा कम्पनी कपनी कि उन्हें पैसों की ज़रूरत ही हमें बेज दिया रहा है वह पुच्छा तो कम्पनी का नाम पोल रहा है और इसके नाम पर है पहले मैं चाक्ळ काघज निकाल निकाल काघज योई-थी का यह है वर मिनिस्टर का बेटा यह है बाजु में कौन है मेरा भाई है इतर सा उसे यह करता हूँ किस बात पर सारे म मैं में यहां हम बोलेंगे तो करेगा तो प्लीज मेरे प्रामुशनुаки बात करो ना कल सुभा दस बजे तक आपकी पोजीशन में वेरियेशन आ जाएगा देखा वेचारों को मुझे प्रमोशन दिलाने के लिए जान की परवाग किये बगर कितनी स्पीट से जा रहे हैं हाँ सर आपका प्रमोशन में पागल भी होते हैं लाइफ देख लिया ना वै इसके कॉन्फिडेंसे अब ये क्या किये तुने उसके पास से ये चुरा लिया आराम से सेलफी लुगा यार उसके लिए पुलीस की गनी चाहिए थी क्या होटेल में उसमें गन नहीं दिया तो मैंने इसकी ले लिए अरे जाकर लोटा देते हैं गाड़ी कुमाचल अगर वापस गये तो तेरी शादी मंडब में नहीं पुली स्टेशन में होगी समाध सेवा करके पैसे उड़ा दिये आप तो खुश है ना मेरी शादी नहीं हुई है और कुमारा तो ये भी है तु एंज्वाए कर कि मेरी भी सेलफी कि विश्क्यों कि विश्क्यों पुलीश आ रही है चल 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 पुलीशी में निकल निकल चल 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 लगता है पीछे बढ़ गए मैं पहले ही रहा था तुम्रों मेरी सुत्ते का आऊँ कि विश्क्यों ना कि आूए यह आइए भागा भागा और तेजरा जटी ओव्त कि मेंने खना है रोगो यहां पर कहा गई यह लोग शिट भाग गे कमी ने अरे मैंने पोलर थाना प्रॉब्लम हो जाएगा अब तो मेरी बात चुनके रदीब रदीब कहा है रदीब कहा है रदीब कहा है चला गया लगता है वो कहीं गिर गया फोन लगाना उसे चल फोन नॉट्री चे बला रहा है चल कर ढूंबते हैं सॉरी यार सब मेरी वज़े से हुआ है पार्टी के लिए जिद नहीं करनी चाहिए थे मुझे देख भाई अब यहां से चलते हैं नहीं तो तेरी शादी का मुहुरत निकल जाएगा वो तो घर आ जाएगा यार कैसे आएगा यार वो कहा है पता नहीं किस हाल मैं पता नहीं उसे इसे छोड़कर मैं उसे ढूंड कर ले आओंगा तु घर जा एह हम चार आये थे तीन हो गए और अब दो बच्चे हैं अकेले मंडप में तुम सब होगे तब ही मेरी शादी होगी चल बैठ अरे अचानक लाइट चली गई यार कैसी गाड़ी है ये तुम आ निकल रहा है गाड़ी से गाड़ी रोप गाड़ी में पानी है क्या देख इसमें पानी नहीं है अरे यार कहीं मिलेगा क्या देखिया चल अभी कहां मिलेगा लाइट भी नहीं है इस घर का गेट खुला है हेलो मेडम हेलो सर कोई है हेलो ब्रादर हेलो सिस्टर पानी मिलेगा क्या ये तो पूरा घर ही खुला है हेलो मेडम वोई है क्या इस लाइट की ऐसी की तैसी अभी जाना था इसे हां इसे प्राम को अरे विश्टू ये पुलिस टेशन है भाग जा है थो भाग जा उसे भी पक्ड़ो आए विश्टू दिके उसकी शादी होने वाली है चाल चाल विर दो, विर दो पॉड़ा हो झाल रिर दो, विर दो, जो अ कहला है? क्रुण कि एंग हम इंग ओवार् gamers ऐंग धब रंग उगार् jan एक रात के अंदर इतना बड़ा पंगा खड़ा कर दिया और उपर से आज शाम को तुने शादी भी रखी है ए राजो इसमें कमाल की बात क्या है बता है इन्होंने तारा को मुझसे बचा कर उसके साथ कुछ भी नहीं किया उल्टा उसे सामने से पैसे और दे दी है वो लड़की इनके पास से पैसे लेकर किसी और के साथ भाग गई होगी बाई तारा को छूने का और उसे डाटने का हग सिर्फ मेरे पास है वो कोई बासारू लड़की नहीं है अगर उसके बारे में एक भी शब्द बोलने की गल्ती की तो तुम्हारी लाश भी तुम्हारे घर नहीं जाएगी लेके जाओ नाला एक कितका तारा मेरे साथ एक खूपसूरत फूल की तरह रहती थी अभी मुझे उसकी खुश्बू मिलने ही लगी थी कि तुम लोगों ने उसे मुझसे तूर कर दिया उसके लिए मैं कुछ भी कर सकता था कि तुम्हारी होने वाली पत्नी अभी इस तरह से तयार होके बैठी है पूछ रही है कि तुम कैसे दिख रहे हो बतादू नई भाई नई बतादू नई भाई हैसमर्स करिए जिस तरह भूखे शेर के पास से कोई शिकार चुरा कर ले जाता है तो उसे जितना बुरा लगता है वैसा ही ठीक मुझे आज लग रहा है तुम क्या करोगे मुझे नहीं पता इस वक्त ठीक दस बज रहे हैं शाम के पांच बजे तक तारा यहां पर दिखनी चाहिए अगर तु ऐसा नहीं कर पाये तो तेरी शादी भी नहीं होगी सिर्फ इतना ही नहीं बलकि तू कभी भी जिन्देगी में शादी करने के लायक नहीं रहेगा ए राजो थ्यान रख इसका ए तुझे शिकारी बोला इसका मतलब यह नहीं कि तू तागतवर है मैं इस चंगल का शेर हूँ तेरी होने वाली पत्नी मेरे हाथ में है ध्यान रखना अगर जरा सी भी होश्यारी की तो अन्जाम पुरा होगा याद रखना जाए ले थैंक यू सर रेगुलर डाइल करने वाले नंबर ही तो है एक बार ट्राई करना अरे सर कहा ना मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा है तू थोड़ा से याद करना हमारे ओफिसल विजिटिंग करने वाले हैं मेरी नौकरी चली जाएगी कोशिस करना अपनी वाइफ का नंबर बताईए क्यों अरे आप बताईए ना सुईटी होगा देख नाम नहीं है सर नंबर बताईए 98493 3244 कहा था नहीं सेम प्रॉब्लम सर यह स्रिफ मेरी प्रॉब्लम नहीं है सर यह पूरी दुनिया की प्रॉब्लम है कैल्कुलेटर आने के बाद गणे कंप्यूटर्स आने के बाद किताबें और सेल्फोन आने के बाद सब लोग अपनी आदाश्ट भूल गए अब मैं क्या करूँ लेफ्ट लेफ्ट यह तो मलेश्या दो लग रहा है अरे बापे मैं तो फस किया अगर इसने पहचान लिए तो जान से मार देगा अब क्या करूँ इसे कहीं देखा है मैरे कभी दारू पीने के बाद देखा होगा भाई नशे में हमें किसी का चेरा याद नहीं रहता है न साइद के फ्रेंड हो ना तुम मर गया मैं तो अहां भाई तुम्हें शॉप के पास ही देखा था बज़ गया साइद में शॉप खुला उसके लिए पैसे मैंने दिये थे तुम्हें चाहिए तो तुम भी ले दो लिफ्ट दो न भाई इसने मुझे पहचाना नहीं या ना पहचाने का नाटक कर रहा है अहां अहां यह चल रहा है बाईया यहीरो कौन है तुम्हारी रासलीला ही है राजा सच में आख ही लगादी ना गुड मॉर्निंग बेबी गुड मॉर्निंग क्या बोलती हो है एक लाग अपन लेने इससे उसमें उतना सीन नहीं है लेकिन तुम चुप रहो मैं डील करती हूँ लुक बड़ी शाम के पांच बजे तक दो लाग रुपए देकर ये वीडियो डिलीट करवा दो परना नेक्स्ट मिनट ही ये अंतराश्ट्री अस्तर पर सब जगा पहल जाएगा देख लेना वीडियो में तुम भी हो तो इतना कॉन्फिडेंस एए एक बार प्ले कर पिक्चर ही देखते रहेगा क्या जा जा कर पैसे लेकर रहा एक कॉल करने के लिए मुझे फोन दोगी क्या कैमरा क्लियर्टी बहुत अच्छी है तुम्हारी फोन अमने शूट किया है पैसे देना फोन लेके जाना चल ओई मिस्टर यूनिवर्स अगर केस किया कंप्लीन किया ऐसा कुछ भी एक्स्ट्रा किया ना तो इस वीडियो को सबसे पहले तुम्हारी फोन के कॉन्टैक्स में भेज दूँगी लुट गया शाम तक दो लाक रुपे देने कैप बेशने की सोचू तो फाइनेंस में है मैं बिना बाद के इन लोगों के जाल में फस गया शाम को मेरे सारे दोष्ट शादी में मज्य कर रहे होंगे कैसे कटें जिन्दगी तेरे भी ना जाने जा कैसे भूलूं मैं तुझे तुही बता जाने जा मेरी यादों में बसी तुम तुही मेरी लव्द में हो तेरी यादों ने मुझे बड़े ही रुलाए तेरी मेरी प्रे कहानी है तुही बता कैसे जियो तेरे बिना तेरी मेरी प्रे कहानी है तुही बता कैसे जियो तेरे बिना हलो विष्णू यह रॉंग नंबर भी दे दिया तुने सर याद नहीं आ रहा है सर माक कसम मासूम की तरह नाटक करते हुए क्यों अपनी यह बड़ी बड़ी आंके दिखा रहा है मुझे चौसट सर याद आगे सर लास्ट नंबर 46 नहीं 64 जल्दी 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 माक कसम सच बोड़ रहा हूं सर आप नंबर लगाईए जल्दी कीजिए नंबर लगाईए अगर यह रॉंग नंबर निकला ना तो लॉक अप के अंदर ही तरी डैथ होगी सर पहले नंबर तो लगाईए ना अलो विष्णू उससे तुम्हारा क्या काम है पहले उसको फोन दे शुकर बात क्या है पहले यह बता है जानता तू किससे बात कर रहा है यह मैं हर किसी से ऐसे ही बात करता हूँ महा काले श्टेश सान है महा काली हूँ मैं तो मैं भी नानी हूँ क्या नानी कहा के नानी हो तुम किसके नानी हो नागोल नानी हूँ मैं नया आया है क्या हर स्टेशन में मेरे फोटो लगे हुए है जाके चेक कर विश्णू जी कहा है? उससे क्या गाम है तुझे? वो मेरा गन सार पता ना नहीं सार वो क्या है कि वो मेरा बहुत ग्लोज है उसको फॉन्दे तो मुझे बात करती है हमने इसे किटनेप करके रखा है ना शायद इस बात का पता किसी को चल गया है इसलिए साइने इंक्वारी के लिए हमें कॉल किया है रॉंग नंबर है जाने दीजी बना कर दीजिए उने किसी ने आपसे मजाग किया आई है विश्णू का नंबर नहीं है आपको गलत फेमी हुई है यह रॉंग नंबर है सॉरी सर दिमाग में जितने नंबर थे बता दिए अब आगे मुझे कुछ याद नहीं आ रहा है सर मुझे माफ कर दीजिए चाने दीजिए ना प्लीज सर प्लीज हलो सयद रॉंग नंबर हलो प्रदीव मैं तेजा बोल रहा हूँ मुझे अर्जेंटली दो लाग की उदारी चाहिए मिल सकता है क्या आप एपलॉई है नहीं सॉरी जॉब मिलेंके बात कॉल दीजिए इंदे की जंट होगी है चोटू किसको फोन लगा रहा है इतना उदास क्यों है अपने क्लोस फ्रेंट को मेरे भाई इतने क्लोस हैं कि नंबर ही बूल गया मोबाइल में नंबर सोच कर कभी यादी नहीं रखा तो मोबाइल कहां रखा एक लंबी कहान है भाई ओ समझ गया तू भी उसी बेबी से परिशान है न कितना फाइंड डाला है क्या भाई तुम्हें कैसे बता चल गया बाई रात को उसके घर घुषते वक्त रेंज रोवर की तरह जाते और सुभव वापस आते वक्त रोड रोलर जैसे तुम्हारी तरह ठके हुए आते कुछ वक्त पहले मेरी यहां पर फैमली रेस्टराण हुआ करती थी और इसके बाद फैमली भी गई रेस्टराण भी गया उसके बाद यहां दुकान लगा कर उसे देखते हुए धंडा करता हूं करने है तीर परभाती करlov हुआ है था घ्रपतीय से नहीं होगा च्राण दिन पर साड्य भरती शारती के थाओ में निया की सारी एशार ऐसी होती है कि शिर्प मेरी पत्नी है अथे हुए है सब ऐसी है, यार am Houston मेरी बातों से सैमत हो रहा है किसे भी दोका मिला है क्या बाटा मेरी तरह आ है दो वाइ girlfriend लोगे ter s fin or इनने मॉका नहीं मेलता, इसलिए भच गए वर्ना इनको मुटा मिलता तो अपने कोई पहती गरवती बना खर चली जाती दासे आप लोग कहां से आ रहें वह चोट लग घी घुर मरम पट्टी करवा के आ रहें हिदर से आप डिखने में तो इतने पॉवर्फुल लगते हैं आपको किस न मार दिया भीया क्या है कि भईया एक लड़की को छेड़ रहे थे क्यों जूटी कहानी बोल रहा है तू तो सच आप बता दो कुछ लड़के एक लड़की का गैंग रेप कर रहे थे तब ही ओ नेक्स्ट मैंने अपने धैर और हिम्मत का प्रदर्शन किया उनी लड़कों के हाथ हो वही मैंने उन्हें तब तक मारा जब तक उनके शरीर से खू कोड़ी फर्क है लेकिन यह चोड तो कॉमन है यार सही भाया आप तो सुपब हो आपकी हिम्मत देखकर तो वो लड़की आप पर फिदा हो गई होगी ऐसा कुछ नहीं हुआ है पिर भी छोटे मेरा मन उस लड़की पर आया तो भी मेरा मन किसी और लड़की उपर लॉक हो चोटू तो आपकी भी प्यार वाली कहानी है उस प्यार का नाम फाकिमा है अमें प्योकू फाकिमा नहीं फातिमा लड़की का नाम तो काफी इंट्रस्टिंग है ऐसे पहली बार उसे कहा देखा था पहली बार उस इस्तरी को एक इस्तरी वाले के पास देखा था एक दिन व जो कहा है वो करेगा या असल के साथ ब्याज भी देगा करने में क्या है जी कर दूँगा लेकिन यह काफी गंदे लग रहे दोया नहीं क्या होता तो इस तरीक्यों कर वाते भी भाईया भाईया आप बुलिए शाम को शादी है अर्जेंटली करके दोगे इससे भी ज्यादा और जैंठ है क्या बेहन और तों की इज़्जत करना हमारी संस्कृती है लेडिस पर सुप चाप कर कि अब आगा है कि अब इस बहुत हो गया रहन्द बाई जला के छोड़ेगा क्या अगर आप उसके सामने कोई महान काम कर दो गये तो वो सिधे आकर आप किंकले लग जाएगी भैया सच में हग करेगी क्या भैया आज कल की लड़किया लड़कों में मर्दानगी नहीं देखती बलकि वो तो अच्छा यहां ढूरती है लड़के के अंदर सच में छुटू मैंने तुम्हें लिफ्ट दिया तुमने मुझे एक अच्छा आइडिया दिया ए दुर्गा रास्ते हमें कोई ड़ाबाए तो बोलना जोड़कों अच्छा नाश्ता करवाईंगे हम भाई भाई उसके फोल पर डियस्पी का फोन आरहा है भाई फोन मत उठाना लगता है इसकी किटनैपिंग की पार डियस्पी तक पोंच गई तक पुक्रेए भाया उस महुता दम नहीं है डियस्पी मतलब देविश्री प्रसाद शाम को उसकी शादी है भाई शादी का तुझिज अने फॉन कर रहा है रहे हो तेरे भापा नाम तेरे पापा डिस पी नहीं बाई जो उनका नाम है ठीक है इना किसी चालागी के उसे ले कर अगर होश्यारी की तो तेरे डारल लिंक medi di s p ने मेरे हाथ में है समझे गया ज़िए नागと मेरे फोन पर… भाई काल थे ऐपना दोना प्लीज भूल जा प्लीज भाई औरजendedly मेरी गल्फरेन्ट से बात करनी हैं दोना बाई अपना फोन अबे शरमकर शाम को शादी है और गल्फरेंट से बात करनी है मैं शादी उसी लड़की से करने वाला हूं भाई अच्छा हां और क्या फेर भी नहीं दूंगा अभे बैलेंस नहीं है प्लीज प्लीज भाई फोन में ट्रिपल टु का फुल टॉक टाइम करवा कर दूंगा प्लीज प्लीज अन्ना लेकिन स्पीकर पे बात करने वाला है अरी रॉंग नंबर क्यों छोटे नंबर भूल गया क्या कोई एक नंबर में सो रहा है भाई होने वाली बीवी का नंबर याद नहीं है चल्ला भाई भाई आपके फोन में नेट बैलेंस है क्या फेस्बुक पे अगर गल्फरेंड बन गई तो मेरा करियर चौपट एक बार और दो ना भाई प्लीज भाई नहीं दूंगा भाई को पता चल गया तो मार देंगे आपको चाहिए तो टूजी भी गा 4G का डेटा पैक कर व हां फिर तो देतम थैंक्स भाई ए चोटू क्या कर रहा है वो उसको हाल ही में पेटियम का रिचार्ड्स किया था था ना भाई तो उसका नंबर उसी में होगा येस आई गॉट इट मिल किया भाई कट क्यों कर रहे है हलो बंदरा मैं विष्णू बोल रहा हूं हे विष्ण डू ओ किसका नंबर है ये वो सब बात में बताता हूं लेगिन पहले मेरे फोन पर कोई भी कॉल्स या कोई भी मेसेजेश मत करना समझ गे ना क्यों क्या हूं आ अरे मिरा फोन बुम गया वो सब बात में बताता हूं ना पहले मैने जो बोला वो करो ओ ऑ ओ Okay, बाई वो वो क्यों के भरवा देती हूँ अबला अरे कहां चला गया तु तुझे ही तो शादी करनी थी ना शाम को शादी है और तु अभे तक घर नहीं लोटा क्या मा पापा का तो ठीक है लेकिन आप भी भूल जाओगी तो कैसे चलेगा बंदना के साथ शादी फिक्स होगी तुझी रुकुला बाराजी के टेंपल जाओगा बोला था ना हाँ मैं तो भूली गई थी हाँ लेकिन मैं नहीं बूला इसलिए मननत पूरी करने के लिए मंदर आया ठीक है अच्छे से दर्शन करना अच्छे से करूंगा मा अरे विश्णू तुम्हारे हर काम में एक मतलब होता है हम जानते हैं बेटा पापा मेरे कहने का मतलब यह नहीं है कि तुम गलत हो तुम किसी मुसीबत में नफज्जाव यह डर लगता है बस इतना ही तुम्हें ना समझने के वज़ा से नहीं ऐसा सोचकर हर बार तुम जूट मत बोलना बेटा चोटे हमारी फिल्ड में हर तरह की स्टोरी होती है लिकिन लव स्टोरी नहीं होती है जरा अपनी तो सुना बोरो रहां किस मुसे खड़े हैं यह लोग यहाँ पार जाने के लिए बोलो क्या जबर्दस्त फ्लैश बैक है यार भाई वह एक्चुली मेरी वंदना से मुलाकात होने से पहले उसके पापा से मुलाकात होई थी पेटी मेरा बच्चा मेरा बच्चा मेरी बेच्ची बेटा बेटा डॉक्टर वो कैसी है लेफ्ट लेक के लोवर पार्ट में मल्टिपल फ्रेक्चर हो चुके हैं फॉरन सर्जरी करनी पड़ेगी एकलोती बेटी है मेडम किसी भी तरह उसका पैर ठीक कर दीजे मेडम इसके लिए कम से कम देड़ लाग का खर्चा होगा अब एक लाग दिपॉसिट कर दीजिए हम सर्चुरी की तैयारी करते हैं देड़ लाग पेटा तु बिल्कुल टेंशे मतले यार तुमसे काम किराने की खुश नसीबी उस कमपणी की होगी पक्का ही जॉब तुमारे ही है मैं बोल रहा हूँ ना लिखकर ले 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 अरे सेयद तै अलो सेयद बोल दीपू का एक्सिडेंट हो गया यार मैं भी कोशिश कर रहा हूँ पेंशे लेने की तरूरत नहीं है ओके अबल विष्णू अरे भाई अर्जेंटली एक लाग रूपे कैश की तरूरत है फ्रेंड की सिस्टर का अक्सिडेंट हो किया है अभी कहां से होगा यार इसके से भी ट्राय करना है ठीके यार मिलते ही त मुसीबत में मन की तकलीफ को जानकर समझने वाले कोई सच्चे दोस्त कहते हैं तरह गाड़ी रोखना दो मिनेट हाई विश्णू कोटेशन जबर्दस्त है ना असा है यार फेस्बुक पर डाला तो एक घंडे में थाउजन लाइक्स आ गए ए क्यालाश मेरे लिए एक फेवर करेगा क्या है बोलना सिस्टर का एक्सिडेंट हो गया यार अरजेंटली एक लाग रुपे चाहिए प्लीज करवा दे पैसे चाहिए पर इतने तो नहीं है सौरी विश्णू सारा मनी स्टॉक में लगाने की वज़े से पूरा पैसा ब्लॉक हो गया कम से कम एक क्रेडिट कार्ट तो अरेंज करा दे वन वीक में कैसे भी करके लोटा दूंगा प्लीज यार इंट्रस्ट बढ़ा दिये असली सिंदिकी में तुम्हें कितने लोग पसंद करते हैं वो है वैसे भी वो सारे कोटेशन बड़े-बड़े लोगों के अनुभाव है फ्रेंड्शिप की एहमियत ना जानने वाले तुम जैसे लोग ऐसे मेसेजिस तो फॉरवर्ट किया ही मत करो आगे से ऐसा कभी मत करन यहां गुडबाई विष्णु अंकल अर्जेंटली एक लाग रुपे चाहिए एक लाग रुपे चाहिए आंटी को फोन कर देता हूं घर पर जाकर ले लेना थैंक्यू अंकल थेक देना मत भूलना ठीके ना चल दिस अंकल के घर चल क्या पहले वाले तो वापस किया नहीं एक पैसा नहीं दूँगी अरे बात तो सुनो दुरगा पिछले साल मेरे भाई के जनम दिल पर रिंग दूँगा ऐसा कहा था अब तक तो दी नहीं याद है ना बेवजा बेकार लोगों को घर पर मत भेजना मैं कुछ नहीं राचा की तारा ओर्डर करते रहते हैं यह तीजा अकाउंट में पैसे आ गए यार चल बैंक चलते है यह तीजा रन यार थेंग गोल सब्सक्राइक तो अबस पाहिए अबस अबस के इंग आलो से रहा हूं आलो से बात कर रहा हूं पाता नहीं यार कुछ सुनाई ही यह तो बहद बात करता हम अलो अलो विश्णू कट कर रहा है फूंट हेलो हेलो आपके लोगे राकट कर दे कबसे कोई कॉल कर रहा है तेकसरा कॉन है हेलो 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 सुनाई दे रहा है क्या हाँ सुनाई दे रहा है बोलिए मेरी बात विश्नु से हो रही है क्या ने यह ले यार हाँ बोलिए देखे विश्नु किसी और के एकाउन में डिपॉजिट होने वाला एक लाग दस साजार रुपे गलती से आपके एक और में डिपॉजिट हो गया है और आपने एक लाग निकाल भी लिए है जो पैसे आपने निकाले उसे तुरंत वापस कर दीजिए हलो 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 विश्नु हलो क्या यार ऐसा भी होता है क्या पताने यार मैंने भी पहली बार सुना फिर से उनी का फोन है इधर दे हलो सर फ्रेंड की सिस्टर के अक्सिडेंट की वजह से वो पैसे किसी और फ्रेंड ने जमा किया है हमने हॉस्पिटल में दे दिया सर टू डेस का टाइम दीजे ना सर मैं उस बीच आपको लोटा दूंगा हेलो विश्णू यह कोई बनिया के दुकान नहीं कि थोड़े दिन रुकने के लिए कह रहा हो बैंक है यह ट्रामा करना बंद करो और पैसे वापस करो अपना अकाउंट नुमबर दे कर पैसे डालने के लिए हमने बूला था क्या जो करना है कर लो हम पैसे बिलकुल नहीं देंगे अब दुबारा यहां फोन मत करना सर ऐसे इससे फेश हाओगे तो यह लोग नहीं मानेंगे इनसे पैसे कैसे वसूलना है मैं आपको बताता हूँ आप टेंचन मत लीजिए ए दीपू को मिलना है तुझसे आज़ा चलाँ भाईया मेरे ट्रीटमेंट के लिए हेल्प आप नहीं किया ना थैंक यू भाईया थैंक यू आप बहुत अच्छे हो तुम्हारी हेल्प मैंने नहीं किया है यह सब मैं बात में बताऊंगा अब यह आराम करो सुनो सुपरमार्केट जाकर आता हूँ बैक देना जरा विश्टू आपका है बेटा है हाँ जी आप लोग अंदर आईये मेरा नाम वसंत राओ है दिलसुक नगर अंधरा बैंक का मैनेजर और यह है असिस्टेंट मैनेजर हेलो सर आईये सर बैठिये आपका बेटा घर पे नहीं लगता है हाँ जी नहीं है लाख रुपए हाथ में होंगे तो वो कलब या पब में रहेगा घर पे क्यों रहेगा यह कैसी बात कर रहे हैं सर उसके फ्रेंट की सिश्टर का एक्सिडेंट हुआ है रात भर वो होस्पि काउन में एक लाख दस हजार जमा हो गए इसके पहले किया मैं पता चले उसने एक लाख रुपए खर्च भी करड़ा है आपको गलत में हुई है सर मेरा बेटा ऐसा नहीं है तो क्या हम आपको वैसे दिख रहे हैं पैसे लोटा दीजी हम चले जाएंगे असल बात क्या है मुझे पता नहीं है मैं कैसे पैसे दे दूँ आपको आपके बेटे ने इस्तिमाल कर लिया इसलिए आपको पैसे लोटाने होंगे फोकर्ट में बैठ कर खाने की आदत है आप लोगों की यह देख कर ही समझ में आ रहा है यह लोग ऐसे नहीं मानने वाले सर पुलिस के पास जाकर चीटिंग का केस दलवा देते हैं तब अकल आएगे इनको बैग लो बेटी नाना जी को बाई बोलो बाई पाई बेटी सुनो शेलिजा बोलिये चाची जी यह जहने रखकर एक लाग रुपे देदो ये क्या चाची जी पैसों की जरूरत है तो ले लीजिए लेकिन उसके लिए इन सब के ख्या जरूरत नहीं बिटा, व्यावार की बात है ये लीजिए थांक्स बिटा पता नहीं क्यों पापा, ये लोग अपने घर में पांस साल से भाड़े से रह रहे हैं कितनी भी मुसीबत आई हो, कभी भी एक रुप्या तक नहीं मांगा आज जेवर रख के पैसे मांगनी पता नहीं क्या बात है पेटी, एक औरत जब अपना मंगल सूत्र गिर्वी रखती है तो यहाँ तो वो किसी की चान बचाने के लिए या फिर किसी की इज़द बचाने के लिए चलिए तुम ही हो ना विष्णू आज तुमने जो कांड किया है न उसकी वज़े से हमें ये मजबूरन करना पड़ा कैसा लगा जो करना है कर लो यही बोला था ना तुमने तो देखो वसूली करके जा रहा है हम टेंशन में डाल दिया था तुमने पेरी नौकरी भी खतर में पड़ गए थी तुम्हारी वज़ा से चलो हटा देखा न सर इतना होने के भावजूत भी मका अगमन ने उतरा चीप गाइस अरे छोटे आगे क्या हुआ तायर पंक्चर हो गया वो नहीं छोटे अरे वो बैंक वाला बदमाश भाई इसद से बात करो ना मुझे लड़की देने वाले वही मेरे सुसूर है पहले स्टेपनी बदलते हैं ना पहले नाश्ता करूँगा फिर बताता हूँ तुझे ऐसी हालत में भूग लगी है भूग का सिचुएशन से कोई लेना देना नहीं है भाई उसे जब लगना होता है वो बिने बताया लग जाती है छोटू और कुछ चाहिए क्या नहीं भाईया थांक्यू ए एक दोसा बोल मेरे लिए दो स्पेशल डोसा दूसरा किसके लिए मेरे लिए भाई हां बहुत थूसरा है भे विष्णू तू यहां पर कैसे यार तू यहां क्या कर रहा है यह हुआ यार वो तो अच्छा हुआ कि उसने मुझे पहचाना नहीं वरना अपनी जीप से मुझको कुचल देता अब्सक्राइब लॉज पेशेंट होगा भाया यह मेरा बेस्ट फेंड विष्णू अब्स्ते बाई तुमें कहीं देखा है मैंने यह भी फातिमा के एरिया में रहता है भाई जी बाई करेक्ट तुम सायद को फ्रेंड हो और अब सायद को अधर को अधारी देने वाले हो नहीं कभी अभ्याज की वासूली कर सुली तुमनों जो बोला वो सच था ना क्या है वो अरे वही अगर कोई महान काम करेंगे तो फातिमा उन्हें गले लगा लेगी सही है ना अबे यार वो गले नहीं लगाएगी बल्कि वो तो किस भी करेगी इस भी करेगी चले आर एसाहिसा आप नमस्कार साप नवस्ते जल्दी से मेरी कम्प्लें लिखे गुरुइनि हिंसा के ताथ केस दर्श करके मेरी बीवी को गेल मेडालिये आप अर्थों पर केस करने वाला ही है कानून है सब कब लिए क्या ओणली सी टीम यू टीम के लिए नहीं है रूले में सुधार किजिए सर आम नहीं कानून बनाई और उसको लागु किजिए सर जो चाय कर सकते हैं ये राम कता नहीं लिखी गई है सम्विधान है इसलिए तो सार आप बनाए बोल रहा हूं सार ओरतों पर हिंसा करने वाले आदमी नहीं है ऐसा नहीं बोल रहा हूं पर मर्दों पर हिंसा करने वाली ओरते बहुत है सार इसलिए मर्दों को बचाने वाला सेल ओपन कीजिए सार सार सेल ओपन किजिए सार सार सेल ओपन किजिए जल्दी सेल ओपन किजिए सार प्लीस सार एक के वाला नाइए सार उठिया आपके हाँ जोड़ता हूं सार अर्दों को बचाने के कानूर बनाइए सार सार, मैंने सेल ओपन करने के लिए कहा था ये वाला नहीं सार ए फुटबे ए तेज्या, तू यहाँ कैसे आ गया मैं यहाँ पूछरा, तू वाँ क्यों देख रहा है हलो मिश्लू है क्या हलो हलो नए दुले बोलिये नई नवेली दुलहन जी तुम्हारी सासु मा मेरी सासु मा से बात करना चाहती है अरे वही, मेरी मा तुम्हारी मा से बात करना चाहती है ओ, मेरी मा से बात करना चाहती है तुम्हारी मा बात करना चाहती है वो भी अभी क्यों घर पर नहीं हो गया वो वो अभी घर पर ही हूँ एक मिनिट रुख जाओ मा आ रही हूं बेटा क्या शाड़ा पीस है तू हलो मा सासुमा लाइन पर है आप से कुछ बात करना चाहती है कुछ नहीं भावी जी लड़की के लिए शादी की साड़ी लेनी है वो साड़ी आप यहां भेजोगे या सीधे मंड़प लेकर आओगे बस यही पूछना था शादी अगर घर पर होती तो हम लोग वहीं पर करवाती हूँ और अंटी सब ठीक है ना हां बेटा क्या कर रहे हो सारे काम हो चुके याँ टी मंडप में जाने के लिए कार कि इतनी चाहिए बोई डिसकस कर रहा था क्या वह मस्त कवर किया इसने वों क्लेवर इसलिए उसने कवर किया तिरदर डफर नहीं है तू क्या ठीक वेटा जल्दी आ जाना हाँ जाइंगे आणटी सार बच्पन में बड़ाई याद नहीं करता था तो टीचर मारती थी सार और अब नमबर याद नहीं तो आप मुझे मारें सार फोन नमबर तो याद नहीं है लेकिन मेरी गन ले जाकर कि तुमने क्या किया कहीं पैसे गले किसी को बेश तो नहीं दिया मदर प्रॉमिस सर गन के बारे में मैं कुछ नहीं जानता जगडा होने के बाद में इन से अलग हो गया था एक लड़की ने मुझे लूट लिया मैं उसके जाल में फर्स के हूँ सर वीडियो भी बनाया है सर एच डी क्वालिटी में सब क्लियर दिखेगा मैं क्या पूछ रहा हूं तु क्या बोल रहा है अपै सुन अगर मेरी गन मुझे नहीं मिली ना तो मैं तुम दोरों का इंकाउंटर सटूंगा कांवर कि लिए भूले बना का बना मिली पूला था क्या हूँ है सार की करना कि नहीं सर एच मैं गया नहीं सुन लिए पूली है tarina बढ़ खुली हो कि थो High हर बी एग कान थिए सर स्बाइब थेरा हैं जिस जो चंण पु्छ्छ ने भी यहः इंकाऊ अरे दीदी, दीदी, क्या हो गया, आपको बेचों करें किनो चली गए, दीदी, क्या हो गया, क्यू ए क्यों हो गया, आपको अरे अरे आ एन हान कर दो कर दो, और को कर दो कर दो कर दो दो यह जड़ी? कर दो भाई? यह जड़ी… बावी हमें अकेला चोड़ कर चली गई बावी बेटा तारा मेरी मच्ची बेटी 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 अपनी मा को बचाने के लिए तुमने कितनी मेनद की बावी की मा की डेथ हो गई एक काम कर उसे फोन दे भाई का फोन है चल बात कर उन से उसके आगे चाए हाथ चोड़ने पड़े या उसके दुख में शामिल होना पड़े शाम के पांच बज़े तक वो मेरे पास होनी चाहिए वरना तेरी होने वाली पत्नी मेरी हो जाएगी याद रखना तुम दोनों उसकी शादी के मड़ब पे जाके मुझे फोन करो बाद में क्या करना है मैं बताता हूं ठीक है भाई हेलो भाई साब हम मंडप में पहुँचके आपना है पुझा हो रही है भाई साब होते ही निकलता हूं ठीक है जल्दी निकली है हाँ क्या हूआ लक्ष्मी आया क्या फोन नहीं लग राजी विश्णु के नंबर पर फोन करो हलो है विश्णु हम स्कॉलर स्कूल के पास हैं यहां से शादी के मंडब तक कैसे जाना है इन सारे बखवास लोगों का फोन आ रहा है, स्विच ओफ कर यह नमबर भी स्विच ओफ आ रहा है आ भाई, क्या कर रही है वो भी दोस्तों के साथ मस्ती कर रही है भाई, उसका मजाग सिर्फ 10 मिनिट तक ही चलेगा क्यों कि इसके दिये हुए टाइम में सिर्फ 10 मिनिट ही बाकी है अगर मेरा फोन नहीं आया तो उसे वहीं से उठा लाना शादी के मुरत में उसके साथ सुहाग रात मनाऊंगा वो भी उसके होने वाले पती के सामने एक नहीं सो सो बार मनाऊंगा फिर देखता हूँ ये कैसे नहीं मानेगा रख जा ये भाई को फोन कियो है दस मिन्ट से ज्यादा हो गए अगर लेट किया ना तो हमें मार देंगे चल उसे उठाते हैं ये रोक जाँ टाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाट पर आप नहीं रहोगे, तैयर हो जा, नहीं, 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 अब शादी नहीं होगी, यहां सिर्फ खून की नदिया बहेगी, समझ गए, तारा, तारा, रुक जाओ, क्या गलत किया इन्होंने जो इन्हें मार रहे हो, मेरी मदद की इसलिए, हां, या मुझे तुमसे दूर किया इसलिए, तुम्हें गुंडा गर्दी और लड़कियों को छेडने के लाबार कुछ नहीं आता, तुम बड़े ही हवसी जानवर हो, दूसरों की तकलीफों को तुम ओके बाई, हमारे घर वाले भी बहुत रईस थे, पापा के गुसरने के बाद मा ने बड़ी ही मेनद से हमारी परवरिश की है, हमारी मा को अचानक लिवर कैंसर हुआ ये जानकरम सह नहीं पाए, हमारे दुख जैसे बढ़ गए, वैसे भी हमारा कोई भी रिष्टदार हमा मा को बचाने के लिए कोई और रास्ता दिखा ही नहीं दिया, हमारी इस बुरी परिस्तिती में अपने इस खूपसूर्ती को बेचकर ही सही, मा को बचा लोंगी यही सोचकर तुम्हारे पास आई थी सब ठीक है, मा ठीक हो जाएंगी, यही सब सोची रही थी कि बहन ने तभी कॉल करके बताया कि मा सीरियस है, यही बात तुम्हें बताती, तो तुम यकी नहीं करोगे जानकर, तुम्हारे जाल से बचने के लिए मैंने खुद एक रास्ता ढून लिया था बुरे हालातों से बचने के लिए लड़कियों को उनकी खुबसूर्ती का ही सहारा लेना पड़ता है, उसी सहारे का इस्तमाल इनके पास करके अपनी मा को आखिर में जीते जीतों देख पाई मेरे वापस लोटने का कारण तुम नहीं, विश्नु है मेरी इतनी मदद करने वाले, मेरे दोस्त विश्नु को इतने बुरे हालात में देखूंगी, ये कभी सोचा नहीं था धोका देने वाले को भूल सकते हैं, लेकिन मदद करने वाले को नहीं भूलना चाहिए, इसलिए मैं तुरंत ही आ गई मेरे सीना फाड कर रोने पर भी मेरी मा लोट कर वापस नहीं आईगी, लेकिन यहाँ पर आने से दो जिंदगियों को बचा लूँगी यही सोच कर यहां आई हूँ तुम सजी धजी लड़कियों को देखते ही पागल हो जाते हो ना, इसलिए तुम्हारे लिए सज धज कराई हूँ अब आ गई ना, तुम चाहते थे इसलिए तुम्हें आ गई, उन्हें छोड़ दो, विष्णु को खुशी से जाकर शादी करने दो, उन्हें जाने दो प्यार भाई, एक मुठी भर के प्यार, भाई तुम तारा के लिए कुछ भी कर सकते हूँ, यह मैं उसी बल जान गया था, जिस पल तुमने तारा के लिए उसे मारा था, अगर तारा के बारे में किसी ने एक लफ्ज भी बोलने की कोशिश की, तो उसकी लाश भी घर नहीं भी जूँगा, तुम्हारा ऐसा करना कुछ और नहीं था, प्यार यह, एक बार इसकी लाइफ में तो जाकर देखो, मारी लाइफ इतनी खूबसूरत हो जाएगी, याद रखोगे, चलता हूँ वए, थैंक्यू तारा, लक्ष्मी, विष्णू का फोन आया है, हलो, विष्णू, पापा, ओटो, हम लोग सिधा मंड़ा भी पहुँचेंगे, आप लोग अभी निकल जाएगे, ठीक है बेटा, हम लोग निकलते हैं, ओके पापा, चल, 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 लटाओगे ना, सो, मेरी जॉब का जाना कन्फरम है, उससे पहले मैं तुम लोग का एंकाउंटर करूँगा, कम से कम सर्विस में मैंने दो चुरों का एंकाउंटर किया, ये क्रेडिट तो मिलेगा, फाइनिली, तुम लोग मरने वाले हो, तुम्हारी आखरी एक्षा कोई हो तो बताओ, सर, मैं मरने से पहले एक पिक्चर दिखना चाता हूँ, सर, मुझे इन दोनों फिल्मों के डालोग लिखने हैं, सर, एक बार मौका दे के दिखिए, सर, अपने एक्षा हैं मर के अगले जने में पूरी करना, ड्रॉप दगन, विष्टू, ड्रॉप दगन, ड्रॉप दगन, अपनी आखरी इच्छा क्या है, बता, करता हूँ, अपने आखरी इच्छा मेरी यह है, सर, इन लोगों ने मेरी गन चुराई है, वो ही चाहिए, लट आएंगे तो क्या करोगे, मेरी गन दे मैं छोड़ दूगा, छोड़ देगा ना, हाँ, एए, मेरी गन मुझे दो, दे दो, प्लीज, तुझे गन चाहिए, या मैं चाहिए तुझे दो, प्लीज, परी गन देदो, तुझ पर आजव, जाए, वैज़ दे दो, तुझे दोMy हंट दो क्या कजब यार, हाथ मेरी गन भी है, फिर भी टेंशन है वह रहतो है बाहिए बाई साब भाहिए이야 दमाजी कहा है? प्रेंट्स के साथ पीछे वाली गाड़ी में आ रहा है सॉरी यार उस दिन मुझे तहरा के बारे में बिल्कुल भी गलत नहीं बोलना चीए था वैसे भी एक लड़की के बारे में गलत बोलने पर दूसरी लड़की ने मुझे अच्छा सबक सिखाया और इससे तुझे क्या समझ में आया रोड साइट का खाने ही घंदा नहीं होता रोड साइट का बैट भी खतर नाग होता है अरे विश्णू तेरी इंगेजमेंट की वज़े से हम सब की इच्छाय पूरी हो गई भाई मलेश यादों को पकड़ कर मारने की मेरी इच्छा हीरो की तरह गन के साथ सेलफी लेने की प्रधीप की इच्छा और तेजा की तो शादी से पहले ही स्वागराप बन गई हम तीनों की इच्छाय पूरी हो गई है अब तो बस तुम्हारी शादी देखनी है भाई नेक्स्ट यही है यान क्या हुआ जी क्यों रुख गए लगता है मैंने इसे कहीं देखा है कहां देखा है यही सोचने की कोशिश कर रहा हूँ कभी किसी क्लब में ही देख लिया होगा आप घर से ज्यादा तो क्लब में रहते हो ना चली अंदर जीजाजी जीजाजी तूले को कहीं देखा जैसा लग रहा है रेसलर की तरह स्ट्रॉंग लग रहा है कहां मिला आपको है OLX में साले साहाब OLX में कहीं सेकेंड आइंड तो नहीं अरे साले साहाब बच्चे OLX पर ही मिले और वहीं प्यार भी हो गया फेस्बुक पर वाटसाप पर प्यार होते हुए सुना था OLX में भी प्यार होता है कहीं जीजाजी आजकल कुछ भी हो सकता है रुकिये मैं आता हूँ क्या OLX से प्यार भी खरीच सकते हैं नमस्ते सर, नमस्ते मैडब नमस्ते वसंतराव, नमस्ते प्लीज काम सर, प्लीज काम आप यहां बैठिए, प्लीज क्या बात है वसंतराव पहले तुमने इस रिष्टे के लिए मना कर दिया था फिर हां क्यूँ बह दिया आदमी का गुस्सा स्वास्त के लिए तो खराब है ही लेकिन उसके तकदीर के लिए भी खराब है लेकिन भगवान का आशिरवाद है कि सब ठीक हो गया बेटा, मिनिस्टर साब ने जो लेटर दिया था लिया है ना? लिया है पापा इसका पैर ठीक होने पर दर्शन के लिए आऊंगी ऐसी मननत मांगी थी विश्नु की महरबानी से सब अच्छा हो गया देख लीजिए हमारे कहने पर आप भी आये हमें बड़ी खुशी हो रही है दीदी कैसी हो? मैं हूँ सुप्रिया का भाई गौरी शंकर दीदी ओ सुप्रिया के भाई हो ना? दीदी ठीक है न? सब अच्छे हैं दीदी मेरी भी हाली में यहां पोस्टिंग होई है चलिए दीदी हमारे कोटा से आपको वी आईपी दर्शन कराता हूँ नहीं भाईया, फ्री दर्शन से ही जाएंगे कोई बात नहीं दीदी, मैं हूँ ना, चलिए भाईया, वैसे भी भगवान के दर्शन के लिए श्रद्धा होनी चाहिए बस उतना ही काफी है, हम चले जाएंगे भागवान के दर्शन के लिए इंसान के recommendation की क्या जरूरत है बेटा, हम चलते हैं चलती हो भाईा चलता हो सर क्या है, यार, मैं bank के manager हूँ और मुझे ही रोक रहे हूँ और मुझे ही रोक रहे हैं, मिनिस्टर साब का recommendation भी लेकर आया हूँ, मैं आपका कहना सही है सर यह हमारी duty है सर इतनी दूर से हम तुमारा भाशन सुने नहीं है यहाँ यहाँ जगड़ा क्यूं हो रहा है सर विए पी दर्शन के लिए मिनिस्टर साब से रिकमेंडेशन लेटर लेकर के आएं इसमें लाश्ट मन्त की डेट है सर मैंने का यह बिल्कुल नहीं चलेगा तो बोल रहा है कि मैं बैंक आफीसर हूं इस पर जगड़ा कर रहे हैं सर वसंतरा हो जी ओ नहीं चलेगा अब क्यूं में खड़े होकर दर्शन कीजिए इनसे जगड़ा करके क्या फाइदा जी क्यूं में खड़े होते हैं क्यों खड़े होंगे हम यहां घंटो क्यूं में खड़ा रहना पड़ता है इसलिए क्यूं में खड़े हुकर ले्टर लेकर n से सुनो सटाव इने चलिए सर है इए जिनाट लेखिए मिनिस्टर साहब के पी आ ने गल्ति से लास्ट मंद का डेट डाल दिया होगा इन छोटी छोटी बातों को समझा करो यार चलो मेटा मुझे ठकता मैंते हो चुरोंगा ने क्या समस्थे हो तुम मुझे क्या करो आम इन्हें जानते हैं इनकी तरफ से मैं माफी माझती हूँ इन्हें कुछ मत करो दीपू, तुम्हारे ट्रीटमेंट के लिए किसने हेल्प किया था पूछ रही थी ना, वो देखा, इन्हीं अंकल ने किया था अंकल, आज मैं इस तरह से चल पा रही हूँ, इसका कारण केवल आप है, आप बहुत अच्छी अंकल, थैंक्यू उनकी अच्छाई ने मुझे शर्मिंदा कर दिया, और उनके संसकार ने मुझे शादी के लिए हां करने पर मजबूर कर दिया माफ करना क्या होता है, इन्हें देख कर सीखा है मैंने हम पत्थर से पेड़ को कितना भी मारें, लेकिन वो हमें फल ही देता है बिलकुल वैसे ही महा नहीं यह लोग भी रोखना माच चल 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 और के पीछे चल अल्दे वेस्ट भाई, थैंक यू छोटे चल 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 अरे विष्णू कहां चाला क्या था यह चोट कैसे लगए अरे वह रास्ते में पूछ लेना पहले तयार तो होने दू ठीक है, चेंज करके आतो, वही रूम है ना जल्दी से तुम भी तयार हो जाओ अंकल पता है असल में क्या हुआ था कहों सा नया काम हुआ होगा तुम लोगों ने बकवास काम किया होगा मेरे बेटे की बली चड़ गई होगी और बाहर निकलने के लिए इतना टाइम लग गया होगा वो तो तुम्हे छोड कर आ नहीं सकता न और तुम लोग उसे नहीं छोड़ सकते अरे जा जल्दी वंदना की शादी रुख जाएगी ये सोचके त्याग हाख या अच्छा नाटी है बोला ना इसे अटा याद आ गया जीजा जीजा जी यहां इससे वंदना की शादी क्यूं करवा रहे हो यह राथ को अपने दोस्तों के साथ डारू पीकर लड़कियां घुमाता है जीजा जी इसने तो मेरे साथ भी पतमीजी की दी तुम्हारे हिसाब से तुम्हें गलत लग तुम्हारे जैसे लोग कभी शांती से नहीं रह सकते याग लगाना छोड़कर शांती से रहना सीखो खुश रहोगे जाओ अब तो हो गई मेरी शादी तुम्हें तारा को समझने के लिए कहा था ना समझ लिया है मैं हमेशा अकेला रहा पर अब तारा ही मेरे लिए सब कुछ है यह सब कुछ तुम्हारी वज़े से थैंक्यो विष्णू मूरत निकला जा रहा है मंगल सुत्र पेनाओ अब अब य हो पिर समयल प्लेज है अले इव यह ना सेल्पी वाला हुआ हुआ है थेंक यू भाईया उचे और सेयत को शादी करनी थी पर बोला करजा उतारे बिना नहीं कर पाएगा आपकी महरबानी से करजा भी उतर गया हमें आशिरवाद दीजे भाईया इसका तो फ्यूजी उड़ गया अल्ड़ पेस जिजा जी गुड़ लग जिजा जी जाकर अपमी दीदी को पेजो ए विश्नु अरे अब क्या है तो अब तीजा घबरा रहा है उसका वीडियो तु डिलीड करेगा तुने ऐसा बोला था ना वो सब बात में करूँगा पहले मुझे प्रस्पेक करने थे शुन यास बेलिगा अरे रुक ना ओपर तुक पक्वास मत कर तु डिलीड के लिए जल्दी से डिलीड कर हो गया हो गया हो गया अगया आगया सुपब यह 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 अच्छा तो सेल्फी ऐसे लेते है ना हाँ तु लेता हूँ